So hello and welcome back guys to engineers ka adda. आज का जो हमारा टॉपिक है बहुत ही मज़ेदार और एक आसान और बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। तो टॉपिक में घुसने से पहले हम लोग आज जानेंगे कि इस टॉपिक का मतलब क्या है। तो टॉपिक का नाम है basic intensity transformation in digital image processing. किसी भी टॉपिक को पढ़ने से पहले आप लोग अगर उसका नाम को अच्छे से पढ़ेंगे तो आप लोग को आधा चीज़ ऐसे क्लियर हो जाएगा कि पढ़ना क्या है, कॉन्सेप्ट क्या है। तो उसी से शुरू करते हैं कि मतलब है basic intensity transformation. Basic, basic मतलब तो पता ही है, basic intensity, intensity digital image processing या किसी भी फील्ड में इंटेंसिटी मतलब होता है ब्राइटनेस या फिर लाइट या फिर कुछ भी, मीन्स ब्राइटनेस से रिलेटेड ट्रांसफॉर्मेशन, यानी कि ट्रांसफॉर्मेशन लगाना इंटेंसिटी लेवल पे। मीन्स ये ऑटोमेटिकली या ओवरऑल कह रहा है कि किसी भी इमेज के लाइट को कैसे ट्रांसफॉर्म करना है, कैसे चेंजेस लाने हैं। तो इससे आप लोग को एक आइडिया हो जाएगा कि इसके अंदर पढ़ना क्या है, इसके अंदर टॉपिक्स क्या आएगा। तो इसका सबसे पहला पॉइंट क्या है कि इसको कहते हैं grey level transformation. It is also known as grey level transformation. इस चीज़ को याद रखिएगा, एग्जाम में इनडायरेक्टली पूछ सकता है कि एक्सप्लेन या डिफाइन ग्रे लेवल ट्रांसफॉर्मेशन, ना कि Basic Intensity Transformation. और ग्रे लेवल का मतलब क्या है ये आप लोग को तो अच्छे से पता है, अगर आप लोगों ने मेरी पुरानी वीडियोस देखी है, अगर नहीं देखी है तो पहले उन्हें चेकआउट कर लीजिए, वहाँ मैंने ग्रे लेवल अच्छे से एक्सप्लेन किया हुआ है। तो इसे कहते हैं ग्रे लेवल ट्रांसफॉर्मेशन। अब नेक्स्ट एक इंपॉर्टेंट चीज़ का ये है फॉर्मूला इसका, S is equal to T of R, T of R. अब इसका मतलब क्या है, आर यहाँ पर क्या डिनोट कर रहा है, आर हम लोग को कह रहा है कि value of pixel before processing, मतलब ट्रांसफॉर्मेशन लगाने से पहले हमारी पिक्सल की वैल्यू क्या थी। एक जनरल इमेज हमारे पास, उसकी एक इंटेंसिटी बिफोर प्रोसेसिंग से पहले कोई तो लेवल मीन्स वैल्यूज होगी उसकी, तो वही हमारा आर डिनोट कर रहा है। एस क्या डिनोट कर रहा है, एस डिनोट कर रहा है कि value of pixel after processing, मतलब इस आर पे कुछ फिल्टर लगा के, कुछ ट्रांसफॉर्मेशन लगा के जो फाइनल हमारा इमेज ट्रांसफॉर्म हुआ उसकी पिक्सल वैल्यूज क्या है, वो हमारा एस डिनोट करता है। और टी क्या डिनोट करता है, टी डिनोट करता है ट्रांसफॉर्मेशन फंक्शन, जो कि हमारा यहाँ पर मेन चीज़ हम लोग को पढ़ना है। ये वैल्यू ऑफ पिक्सल गिवन रहेगा, ये हम लोग को निकल जाएगा, लेकिन इस पर ट्रांसफॉर्मेशन लगाने के लिए हमें कुछ ट्रांसफॉर्मेशन फॉर्मूला चाहिए होगा, कुछ तो चाहिए होगा, तो वही है ट्रांसफॉर्मेशन। मैं यहाँ लिख देता हूँ कि R is equal to before processing, S is equal to after processing और टी है Transformation function. तो इस चीज़ को याद रखिएगा, ये काम आएगा, ठीक है। अब ये चीज़ आप लोग समझ गए, ये इस हेडिंग के अंदर आता है, इसके अंदर अब सब हेडिंग्स है। अब हम लोग को पढ़ना है, एक्चुअली हम लोग को टी के बारे में पढ़ना है कि Transformation functions हमारे पास क्या क्या अवेलेबल है, कि एक इमेज पे हम लोग क्या ट्रांसफॉर्म, Transformation फंक्शन लगाएंगे। मान लीजिए हमारे पास एक इमेज है, मान लीजिए उसकी वैल्यू हंड्रेड है। अब किसी को एक इमेज की वैल्यू को टू हंड्रेड चाहिए, किसी को उसकी आउटपुट थ्री हंड्रेड चाहिए, तो उसलिए हमारे पास डिफरेंट Transformation functions अवेलेबल है। जिसको टू हंड्रेड चाहिए वो वो वाला Transformation फंक्शन लगाएगा, किसी को थ्री हंड्रेड चाहिए तो वो दूसरा Transformation फंक्शन लगाएगा। इसीलिए हमारे पास बहुत तरह के Transformation functions अवेलेबल है। किसी को माइनस में भी चाहिए होगा कि माइनस में यानी कि नेगेटिव पिक्चर। तो यह है इसका टोटल कहानी। इसके बाद है कि एक लाइन देखिए, this technique is often used as pre processing steps. Pre processing steps मतलब कि प्रोसेस करने से पहले हम लोग ये लगाते हैं बेसिक Transformation. क्यों लगाते हैं पता चलेगा। Before applying more advance image processing algorithms like segmentation, object detection, E T C. Segmentation और ऑब्जेक्ट डिटेक्शन आप लोग को बहुत अच्छे से पता है, मैंने एक्सप्लेन किया हुआ है। तो ये सब होते हैं मेजर Transformation टेक्निक। सेगमेंटेशन करने से पहले हम लोग ये Basic Intensity Transformation लगाते हैं। क्यों लगाते हैं वो यहाँ लिखा हुआ है। The purpose of using intensity transformation technique is to enhance और करेक्ट वेरियस एस्पेक्ट्स ऑफ इमेजेस। मतलब कि एक इमेज है हमारे पास, एक इमेज है हमारे पास, ये इमेज मान लीजिए थोड़ा काला है, ब्लैक है, और इस पे हम लोग को सेगमेंटेशन लगाना है। क्या लगाना है? सेगमेंटेशन। लेकिन सेगमेंटेशन लगाने से पहले अगर हम लोग Basic Intensity Transformation को एक फंक्शन लगा दें और इसको पहले थोड़ा सा इसको इसकी इंटेंसिटी को एनहेंस कर दे और इसको थोड़ा सा ग्रे में कन्वर्ट कर दे, ब्लैक से ग्रे, वाइट तो नहीं हो सकता, ग्रे में कन्वर्ट कर दे, तो अब इस पर सेगमेंटेशन लगाना ज़्यादा आसान होगा कंपेरेटिवली टू ब्लैक। तो इसीलिए हमारा Intensity Transformation काम आता है। तो उम्मीद है इस एग्जाम्पल से आप लोगों को क्लियर है कि क्या काम आता है, क्यों काम आता है। तो ये पॉइंट्स आप लोग मेंशन कर सकते हैं कि it is used as pre processing steps before applying more advance techniques. अब यहाँ पर आप लोग को दिख रहा होगा बहुत ही अच्छा ग्राफ। इस ग्राफ को देखने के लिए नहीं है, काम भी आएगा, इसका भी समझना है क्या करेंगे, टेंशन मत लीजिए, मैं इसी के लिए हूँ। तो अभी नेक्स्ट जो है, इसके हमारे बेसिकली मेजरली हमारे पास तीन फॉर्मूलाज है, linear transformation, logarithmictransformation और power law. लीनियर, लीनियर मतलब तो मैं उम्मीद करता हूँ कि आप लोग को सबको पता है, आप लोग बीटेक स्टूडेंट से लीनियर मतलब आप लोग को पता होगा। लीनियर मीन्स कुछ इस तरह से सीधा स्ट्रेट लाइन, या तो ये या तो ये। तो अब लीनियर ये और ये, ये आप लोग को ग्राफ में दिख रहा होगा। देखिए एक लाइन ये है, मैंने सेम ब्लू कलर वाला लाइन देखिए, लाइट ब्लू, एक ये है, तो ये दोनों लाइन है, इसको कहते हैं आइडेंटिटी लाइन। आइडेंटिटी जो यहाँ पर है, देखिए आइडेंटिटी, इस आइडेंटिटी लाइन, ये आइडेंटिटी लाइन है, और एक नेगेटिव है, नेगेटिव ऑफ कोर्स ये वाला होगा नेगेटिव, ठीक है। अब मतलब क्या है, ये तीनों टॉपिक्स हम लोग, ये एक मेजर टॉपिक्स है, इसको हम लोग अगले वीडियो में अच्छे से कवर करेंगे। मैं अभी आप लोगों को बस एक ओवरव्यू दिखा रहा हूँ ये ग्राफ समझने के लिए। ये ग्राफ आप लोग को इस टॉपिक के अंदर बनाना है। अगर ये टॉपिक पूछता है तो ये ग्राफ मीन्स कंपलसरी है बनाना, वरना इसके बिना आप लोग को मार्क्स नहीं मिलेगा। तो इसको समझिए। आइडेंटिटी लाइन, मान लीजिए मेरा कोई ये जो इस तरफ है एक्स एक्सिस वाला पार्ट है, ये हमारे पास टोटल एल डिस्टेंस का है और ये हमारे पास तीन पार्ट्स में मैंने यहाँ पर डिनोट किया है, L by four, L by two, three L by four. अब एल बाई फोर क्यों है ये मत पूछिएगा क्यों है। एल बाई फोर मीन्स ये सेवेंटी फाइव परसेंट है, ये फिफ्टी परसेंट है, ये ट्वेंटी फाइव परसेंट है। और यहाँ पर बी मीन्स ये है ब्लैक, ये डब्ल्यू मीन्स वाइट और ये वाइट। आप, आप लोग को पता है कि ब्लैक का ऑपोजिट वाइट होता है, तो एक कॉर्नर पे अगर ब्लैक है तो दूसरे कॉर्नर पे वाइट होगा ऑफकोर्स। तो ये है सेवेंटी फाइव परसेंट। अब मान लीजिए एल है, एल को आप कंसिडर कीजिए हंड्रेड परसेंट, सॉरी माफ कीजिएगा, ये ट्वेंटी फाइव इधर है और सेवेंटी फाइव इधर है, ठीक है। तो ये है, ये मान लीजिए हंड्रेड परसेंट है, हंड्रेड बाई फोर करेंगे तो ट्वेंटी फाइव परसेंट आएगा, तो वही है L by four. L by two, hundred by two करेंगे तो फिफ्टी परसेंट आएगा, वही है यहाँ पर एल बाई टू। तो उम्मीद है ये क्लियर है। यहाँ है, यहाँ है, ये है लेबलिंग्स। अब आइडेंटिटी की बारी आती है। आइडेंटिटी मतलब क्या समझ रहा है? अब मान लीजिए ये हमारा जो है ये इनपुट साइड है, ये हमारा इनपुट है, ठीक है, इनपुट इस तरफ है। अब हमारे पास मान लीजिए ये इमेज है, ये ब्लैक वाला इमेज है, इसका इनपुट है हमारे पास मान लीजिए एल बाई फोर है, ठीक है। ये एल बाई फोर हमारे पास पिक्सल, पिक्सल वैल्यू है L by four, just for example, ये एक्चुअल में नहीं होता है, sake, just for sake of example. L by four है मान लीजिए पिक्सल वैल्यू इसकी, तो एल बाई फोर पे इमेज आया। अब इससे यहाँ पर हम आइडेंटिटी लाइन पे ड्रॉ करेंगे, मन हम लोग को चाहिए इस पे मान लीजिए आइडेंटिटी ट्रांसफॉर्मेशन लगाना है, इस एल बाई फोर पे ब्लैक इमेज पे आइडेंटिटी ट्रांसफॉर्मेशन लगाना है। तो कैसा लगेगा, एल बाई फोर पे रखा, यहाँ पर आइडेंटिटी लाइन पे गया, देखिए ये सीधा ऐसे ऐसे जाएगा, यहाँ पर, यहाँ पर मैच होगा और फिर यहाँ पर ये इस तरफ आएगा। ये है आउटपुट लाइन, इधर हमारा आउटपुट है, वाई एक्सिस पे आउटपुट मिलता है, एक्स एक्सिस पे इनपुट मिलता है। इनपुट डाला एल बाई फोर पे, ये यहाँ पर गया, यहाँ से एल बाई फोर। तो आइडेंटिटी मतलब यही होता है कि हम लोग जो इनपुट देंगे वही हम लोग का आउटपुट पे मिलेगा, ditto same to same as it is. ये आप लोग इस ग्राफ से समझ सकते हैं कि आइडेंटिटी, आइडेंटिटी, आइडेंटिटी सेम मिलेगा। और नेगेटिव क्या करेगा, नेगेटिव जस्ट ऑपोजिट मिलेगा, मतलब कि अगर हम लोग थ्री एल बाई फोर दे रहे हैं कोई भी इमेज को, तो हम लोग को इसका आउटपुट क्या मिलेगा, एल बाई फोर। ये देखिए L by four, three L by four दिख रहा है आप लोग को। तो ये हम लोग का ऐसे ही होता है, ठीक है। ये था नेगेटिव और ये था आइडेंटिटी। अब नेक्स्ट जो हमारे पास है वो है logarithmic, log and inverse log. अब log and inverse log, log कौन सा है, लॉग का लाइन ग्रीन वाला है लॉग, और ये जो नीचे ग्रीन लाइन है ये इनवर्स लॉग I L लिख रहा हूँ। अब सेम चीज़ यहाँ पर भी, जैसे आइडेंटिटी लगाया था, अब मान लीजिए ये ब्लैक वाले इमेज पे एल बाई फोर पे ही पिक्सल वैल्यू एल बाई फोर ही है, लेकिन अब हम लोग को लगाना है, मान लीजिए मुझे ज़्यादा लेवल का कंप्रेशन या ट्रांसफॉर्मेशन चाहिए तो मैं लगा सकता हूँ लॉग। मैक्सिमम कंप्रेशन मुझे लॉग से मिलेगा, मैक्सिमम ट्रांसफॉर्मेशन। तो मैं यहाँ पर एल बाई फोर वाले इमेज पे लॉग लगा देता हूँ, तो यहाँ से ये जो लाइन है ये लाइन ऐसे से जाएगी और यहाँ पर टच होगी, देखिए, और ये यहाँ पर कुछ इस तरह से three L by four output आ रहा है। मीन्स एक ब्लैक इमेज पे जिसका पिक्सल वैल्यू एल बाई फोर है, अगर मैं आइडेंटिटी लगा रहा हूँ तो मुझे सेम एल बाई फोर ही वैल्यू मिल रहा है पिक्सल आउटपुट। लेकिन वही मैं अगर आउटपुट मीन्स अगर लॉगरिथमिक वैल्यू लगा रहा हूँ तो मुझे आउटपुट मिल रहा है थ्री एल बाई फोर। तो ये होता है डिफरेंस। मैं उम्मीद करता हूँ आप लोग को समझ में आ रहा है। तो इस तरह से ग्राफ को आपको समझना है, और अगर आप लोग को याद रहता है तो अच्छे से इसको एक्सप्लेन भी कीजिए, आराम से आपका डेढ़ पेज दो पेज भर जाएगा एग्जाम्पल के साथ। अब आता है next power law, nth power और एनथ रूट। तो एनथ पावर कौन सा है? तो ये जो ऑरेंज लाइन है ये है, ये एनथ रूट है ऊपर वाला, क्योंकि रूट आप लोग कैसे याद कर सकते हैं, रूट ऐसे रूट ऊपर पावर का रखते हैं इसीलिए रूट, और ये है nth power, nth power, power नीचे वाला लाइन है और रूट ऊपर वाला लाइन है। तो ये आप लोग को याद रखना है, ये तीन हम लोग का मेजर <clears throat> मीन्स लगाना है Basic Intensity Transformation. इन्हीं को मैं अगले वीडियो में अच्छे से विथ एग्जांपल एक्सप्लेन करने वाला हूँ, तो वो वीडियो मिस ना करें ताकि आप लोग का आंसर आप लोग अच्छे से एग्जाम में लिख सके। तो इस वीडियो में उम्मीद करता हूँ कि मैंने सारे पॉइंट्स लगभग कवर कर दिए हैं और इससे ज़्यादा तो कुछ है नहीं। अगर आप लोगों को किसी चीज़ में डाउट है तो मुझे कमेंट बताइए, मैं अगले वीडियो में उसको कवर कर दूंगा। बाकी हम्म, नहीं और तो कुछ बचा नहीं है। सो थैंक यू दोस्तों, मिलते हूँ अगले वीडियो पे। उम्मीद है मिलते हूँ अगले वीडियो पे। उम्मीद है आप लोग को वीडियो पसंद आया होगा। बाकी playlist एक्सेस करना मत भूलिए, playlist का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। पूरी digitalimageprocessing आप लोग की कवर हो जाएगी इसी playlist में। Thank you and bye bye till next time.